Guys welcome back to my channel. Hope आप सब लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। नए साल की बहुत सारी बधाइयाँ आप सबको। और नर्सरी टीचर की वैकेंसी आ गई है, उसी के साथ साथ पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसीज भी आ गई है। नए साल बहुत ही अच्छा जा रहा है। होप कि पीआरटी और टीजीटी की वैकेंसीज भी जल्दी से आ जाएँ। तो नर्सरी टीचर की वैकेंसीज कितनी आई है, टोटल वैकेंसी क्या है, कौन कौन से डिपार्टमेंट से आई है और eligibility क्या है, क्वालिफिकेशंस क्या है, वो सब मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना चुकी हूँ और वो आप देख सकते हैं। आज की वीडियो में हम पीजीटी के बारे में बात करेंगे। पीजीटी टीचर की जो ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन है वो है नाइन्थ ऑफ फेब्रवरी, वेट वो है नाइन्थ ऑफ फेब्रवरी और closing date seventh of February है। ये पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की वैकेंसीज है जिसमें आप देख सकते हैं हिंदी टीचर अगर आप मेल हो तो आपका आपकी जो है वो टोटल वैकेंसीज एक आई है जो कि एससी में आई है। अगर आप फीमेल हो तो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी में वैकेंसीज आई है और टोटल वैकेंसीज आपकी चार आई है। ऐसे ही आप देख सकते हैं पूरी वैकेंसीज। अगर मैं देखती हूँ पोस्ट कोड एट ज़ीरो सिक्स तो उसमें फिजिक्स की दे रखी है, इसमें मेल की अलग होती है, फीमेल की अलग होती है। तो पीजीटी अगर फिजिक्स मेल है जिसमें देखेंगे कि पीजीटी की वैकेंसीज मेल की वैकेंसीज जो है वो हमारी अनरिजर्व की एक है, ओबीसी की दो है और एसटी की एक है। टोटल वैकेंसीज हमारी चार आई है। इसी तरीके से अगर हम पीजीटी फीमेल देखें तो टोटल वैकेंसी उसकी भी चार आई हैं। उसके बाद में हम देखेंगे पीजीटी केमिस्ट्री की वैकेंसी देखोगे आप मेल फीमेल तीनों की, बायोलॉजी की भी मेल फीमेल देखोगे। पीजीटी इकोनॉमिक्स की मेल की वैकेंसीज, पीजीटी इकोनॉमिक्स में टोटल वैकेंसीज ट्वेंटी थ्री आई हैं जिसमें से अनरिजर्व की फोर्टीन वैकेंसीज हैं और ये टू वन टू फोर आप देख सकते हैं। उसके अलावा अगर मैं ज्योग्राफी की बात करूं, ये पोस्ट कोड के साथ आप देख सकते हैं अपना। अगर आप मेल है ज्योग्राफी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वैकेंसीज ट्वेंटी आई है, अब आप कैटेगरी के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। अगर आप फीमेल है तो वैकेंसी सिर्फ एक ही आई है। उसके बाद ये पूरा ना जो ये स्क्रीनशॉट्स हैं मैं ऑलरेडी अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ और कहाँ से मिलेगा मैं आपको और बता दूँगी दोबारा से। और पीजीटी जैसे आप देख सकते हैं post code eight one three, eight one four, eight one six, इसमें जो पीजीटी होम साइंस है उसकी वैकेंसीज जो है वो एक भी नहीं आई है। होम साइंस की एक भी वैकेंसीज नहीं आई है मेल के लिए, बट फीमेल के लिए पंद्रह वैकेंसीज आई हैं। और अगर होम साइंस और डोमेस्टिक साइंस की वैकेंसी देखें तो सिर्फ एक वैकेंसी आई है। तो इन टोटल अगर मैं बात करूं तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की जो है वो टू नाइन्टी सेवन वैकेंसीज आई हुई हैं। अब पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए क्वालिफिकेशन क्या है, तो पीजीटी के लिए क्वालिफिकेशन में अगर मैं बात करूं तो पहले आपके पास टेन प्लस टू होना चाहिए, उसके बाद आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, ग्रेजुएशन के बाद आपके पास बीएड होना चाहिए और उसके बाद आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए।
ये क्वालिफिकेशन बनता है पीजीटी के लिए और पीजीटी की जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो आपको एट्थ पे स्केल मिलेगा। आप देख सकते हैं लेवल जो है वो एट्थ पे स्केल आपको पीजीटी लेवल पे मिलेगा। एक बार और मैं क्वालिफिकेशन डिस्कस कर देती हूँ। क्वालिफिकेशन के लिए जो है पीजीटी की जो क्वालिफिकेशन है उसके लिए आपके पास आपका जो ग्रेजुएशन है वो होना चाहिए, उसके बाद आपके पास बीएड होना चाहिए और ग्रेजुएशन अगर आप कॉमर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कॉमर्स फील्ड में होना चाहिए। उसके बाद आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए। ये जो है वो बनता है आपका पीजीटी का प्रॉपर क्राइटेरिया। पीजीटी के लिए सीटेड नहीं चाहिए होता है, ठीक है। जैसे आपका ये फुलफिल हो जाती है क्राइटेरिया, उसके बाद आप पीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो बस इतनी थी। अगर वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड होप आपका नया साल बहुत अच्छा जाए, जल्दी जल्दी आप सब नौकरी लो। और मैं जो नया कंटेंट शेयर करती हूँ वो प्लीज़ आप देखा करिए, उस पर प्यार किया करिए जो मैं रील्स में शेयर करती हूँ। और ये जो है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक कमेंट सेक्शन में है और डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही टेलीग्राम पे आपको पूरे सारे स्क्रीनशॉट्स आपको देखो यहाँ पे मिल जाएंगे। एनटीटी की वीडियो भी आपको टेलीग्राम पे ही मिल जाएगी और मैं कमेंट सेक्शन में भी पोस्ट कर दूँगी, वहाँ पे भी आप जाके देख सकते हैं। Thank you so much, bye bye.